फ्रेंड्स, मैं विकास और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Befikre. और आज मैं एक इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए लेकर आया हूं जिसमें मैं बताने वाला हूं कि अगर आप कनाडा या यूएस जा रहे हैं तो आपको जरूरत पड़ेगी एक travel insurance की। और यहाँ इन कंट्रियों का जो travel insurance होता है वो थोड़ा डिफरेंट टाइप का होता है as compare to other world. और ये बताया गया है कि ये जो travel insurance होता है ये काफी महंगा होता है। तो आज ये जो मिथ है ये मैं आपकी तोड़ने वाला हूं और बताने वाला हूं कि कम पैसे में बढ़िया travel insurance for US and Canada कैसे लिया जाए और कौन सा लिया जाए। तो सबसे पहले जो आपकी जो travel insurance होती है यूएस एंड कनाडा की, उसको दो हिस्से में बांट लीजिए। पहली तो travel insurance है उसको, उसका कंपोनेंट होता है मेडिकल। मेडिकल का मतलब कि अगर आपकी कोई इमरजेंसी मेडिकल आ जाए फॉरेन कंट्री में वो कवर हो, अगर आपको कोई चोट लग जाए या फिर आपको कोई बीमारी हो जाए या फिर कोरोना हो जाए, ये सारी चीजें इसमें कवर होनी चाहिए। हॉस्पिटल में एडमिटेशन का लिए या फिर आपका इमरजेंसी में ऑपरेशन हो, ये सारी चीजें इस, इसमें कवर होनी चाहिए। सेकंड कंपोनेंट आता है ट्रैवल से रिलेटेड। ट्रैवल के related like loss of passport, luggage का लॉस हो जाना, लगेज का डिले हो जाना, ट्रिप का कैंसिल हो जाना, फ्लाइट का लेट हो जाना या डिले हो जाना, ये सारी चीजें, या फिर एक्सीडेंट हो जाना या एक्सीडेंट में डेथ हो जाना, ये सारी चीजें ये travel insurance में होनी चाहिए। सो, अगर ये दोनों ट्रैवल कंपोनेंट अगर travel insurance में होते हैं तो उसे कहते हैं ट्रैवल एंड हेल्थ इंश्योरेंस। ये आपको चाहिए होती है जब आप ट्रैवल करते हैं यूएस और कनाडा, ठीक है। सो, मैंने भी ट्रैवल करने से पहले काफी ट्रैवल कंपनीज को कनेक्ट किया, कांटेक्ट किया और जानने की कोशिश की कि कितना खर्चा आता है। तो मुझे तीन चार कंपनियों से कनेक्ट करने के बाद पता चला कि डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज ने डिफरेंट डिफरेंट अपने कोट्स दिए। मैंने उन कोट्स को सही से एनालाइज किया और ऑलमोस्ट सब कुछ सेम ही था, बस जो टोटल अमाउंट था भाई इंश्योरेंस का वो वेरी करता था। तो सबसे पहले मैंने जो कोट लिया था वो लिया था सीजर्स ट्रैवल से। सीजर्स ट्रैवल का कोट था 40 KD for, for their insurance. 40 KD ले रहे थे वो इंश्योरेंस के एक महीने के लिए। वो कंपोनेंट ऑलमोस्ट सेम थे, उनकी कवरेज थी हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स उनकी कवरेज थी। उसके बाद सेकंड कोटेशन मैंने ली ट्रैवल ऑन से। ट्रैवल ऑन का भी uh, जो पैकेज था वो ऑलमोस्ट सेम ही था। उनका, उनका पैकेज थर्टी एट के डी पड़ रहा था और सारे कंपोनेंट ऑलमोस्ट सेम ही थे, सेम ही थे। इसके अंदर भी कवरेज था हंड्रेड थाउजेंड का।
उसके बाद मैंने कांटेक्ट किया फ्लाई वर्ल्ड टूरिज्म टूरिज्म वालों को। उन्होंने भी मुझे अपना पैकेज दिया। उनके पैकेज की कीमत थी 25 केडी पर उनका जो कवरेज था वो 50,000 का था $50,000 का था। उसके बाद मैंने कनेक्ट किया तीसरे एजेंट को जिनका नाम था अनाया अनाया इंश्योरेंस जो बेसिकली ये जो इंश्योरेंस है ये अलगानिम की इंश्योरेंस है। तो इन्हें मैंने कांटेक्ट किया और इन्हें जब मैंने बताया कि अपनी डिटेल में कि 30 दिन के लिए यूएस और कनाडा में रहने वाला हूं, तो इन्होंने मुझे अपना अपना पैकेज के बारे में बताया और इन्होंने जब मुझे प्राइस बताया 14 KD, just 14 KD for whole family, तो मुझे बड़ा अच्छा ऑफर लगा और मुझे लगा कि यार पेमेंट करने से पहले इनके डिटेल मंगा ली जाए। तो फिर मैंने इनके डिटेल मंगाया। डिटेल में मैंने हर एक कंपोनेंट को जब क्रॉस वेरीफाई किया, जो बाकी जो मेरे जो पहले तीनों एजेंट थे जिसमें से मेडिकल और ट्रैवल दोनों के कंपोनेंट अच्छे तरीके से मैच कर रहे थे, ओनली ये था डिफरेंस कि वहां पे हंड्रेड थाउजेंड था या फिफ्टी थाउजेंड था। तो मैंने इनसे पता किया कि भाई फिफ्टी थाउजेंड वाला यूएस और कनाडा में चलेगा? इन्होंने बोला हाँ सर डेफिनेटली चलेगा, मिनिमम जो इंश्योरेंस की वैल्यू होनी चाहिए वो फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स होनी चाहिए, वो आपकी है। पहले हम लोगों ने भी हंड्रेड कर रखा था, फिर उन्होंने बोला हमने फिफ्टी कर दिया, जिससे कि हम लोग काफी अफोर्डेबल बना दे जो इंश्योरेंस है लोगों के लिए। तो फिर जब मैंने ये चीज देखी और आ, मैंने अपने अपने यूएस में अपने जो फैमिली एंड फ्रेंड्स को कांटेक्ट किया कि इस टाइप की इंश्योरेंस मिल रही है तो ले लिया जाए, तो उन्होंने बोला हाँ ये इस टाइप की इंश्योरेंस मैं ले सकता हूं और मुझे एयरपोर्ट पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और डेफिनेटली कई बार ऐसा देखा गया है कि जो इमिग्रेशन ऑफिसर होते हैं वो आपसे इंश्योरेंस मांग लेते हैं, तो आपको अपनी जो यहां से इंश्योरेंस करके लेके जा रहे हैं वो दिखानी पड़ती है। और एक चीज याद रहे, जहां से आप फ्लाई कर रहे हैं, जैसे मैं Kuwait से फ्लाई कर रहा हूं तो मुझे Kuwait से किसी भी कंपनी से ही अपनी इंश्योरेंस लेनी पड़ेगी। अगर मैं इंडिया से लेता हूं तो वो इंश्योरेंस नहीं मानी जाएगी, because जो हमारी जो मेन कंट्री है जहां से हम ट्रैवल करने वाले, उसी उसी का जो कंपनीज होनी चाहिए वो वहीं की होनी चाहिए। तो एक चीज ये भी मुझे पता चली, पहले मैंने सोचा था इंडिया से ले लेता हूं, बट थोड़ा और रिसर्च करने के बाद मुझे पता लगा मुझे जो अपनी travel insurance है वो Kuwait से ही लेनी पड़ेगी। तो इसी तरीके से मैंने <laughs> तीनों को, चारों कंपनियों को के इंश्योरेंस को कोटेशन को मंगा के और अच्छे तरीके से एनालाइज कर, करे करने के बाद मैंने ये 14 केडी की इंश्योरेंस को लिया। तो ये बहुत ही जबरदस्त इंफॉर्मेशन थी जो मुझे लगा यार अब आप लोग भी मेरी वीडियो देखोगे देख के आप लोगों ने वीजा लगा लिया है। अब वीजा लगाने के बाद आप डेफिनेटली ट्रैवल करना चाहोगे। अब जब आप ट्रैवल करना चाहोगे तो इंश्योरेंस के बारे में बोलोगे। अब मैं चाहता हूं कि जिस तरीके से जो चीज मैंने काम कर दिया है, रिसर्च कर दी है और अच्छे रिजल्ट आ गए, तो मैं शेयर करना चाहता हूं कि भाई आ, कि मैं बत, आपको बता पाऊं कि सस्ते से सस्ता, बढ़िया से बढ़िया अनाया इंश्योरेंस आप ले सकते हैं जो चौदह केडी में आता है एक महीने का। बहुत ही बढ़िया इंश्योरेंस है भाई। ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, ये मेरी रिसर्च है जो मैंने किया और उसके बाद उसी उसी हिसाब से मैं आप लोगों को बता रहा हूं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो दोस्तों कमेंट करके बताएं और इंश्योरेंस अनाया इंश्योरेंस को आप कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, तो मैं उनका डिटेल कॉन्टैक्ट पर्सन और उनके उसका नंबर जिससे मैंने लिया था मैं यहाँ पर आपको लिख के दे दूंगा, तो आप उन्हें भी कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा रेफरेंस दे सकते हैं विकास वर्मा Befikre का। डेफिनेटली आपको कोई डिस्काउंट होगा तो मिल जाएगा भाई, है ना। मैंने उनसे बात की थी तो अगर होता है तो मिल जाएगा, आपको डिस्काउंट मिल सकता है। और और भी किसी कंट्री का भी आप अगर travel insurance लेना चाहते हैं तो आप इनसे ले सकते हैं। पहले भी मैंने इनके इनके travel insurance पहले भी लिया है, ट्रैवल दूसरी कंट्रीज का भी, तो काफ़ी कॉम्पिटेटिव प्राइस देते हैं ये लोग। सो, अब कोशिश करता हूं कि मैं ये वीडियो को ही ख़त्म करूं क्योंकि लंबी होती जा रही है। इंफॉर्मेशन जो मुझे देनी थी मैं दे चुका हूं। और दोस्तों अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। और आपका मन में कोई भी अगर इसके अलावा भी कोई क्वेश्चन है तो प्लीज travel insurance से रिलेटेड हमें बताएं और उसका जवाब जरूर दिया जाएगा। तो अब मैं वीडियो यहीं पे खत्म करता हूं। Bye friends.